और इधर महँगाई की और भी बात कर लें और Kharif Season में धान की कम उपज का असर चावल की सरकारी खरीद पर अब पड़ रहा है। भारतीय खाद्य निगम के आंकड़ों के मुताबिक अक्टूबर के दौरान देश में कुल 103.53 लाख टन चावल की सरकारी खरीद हुई है, जो पिछले साल अक्टूबर में हुई खरीद के मुकाबले करीब 9 फीसद कम है। पिछले साल अक्टूबर में 114 लाख टन से ज़्यादा चावल की खरीद हो गई थी। इस साल Punjab, Tamil Nadu, Uttarakhand में चावल की खरीद पिछड़ी है, जबकि Haryana में खरीद पिछले साल से आगे है। देश में इस साल Kharif Season में चावल उत्पादन करीब 42 लाख टन घटने का अनुमान है। सर, धान की घटती खरीद के क्या कुछ मायने निकाले जाए?
देखिए वही हो गया जिस बात का डर था। आ, सरकार शायद सरकार को पता था कि जिस दिन वो आ, ये सच बताएगी कि अनाज उत्पादन का आंकड़ा पिछले साल से ख़राब रहने वाला है या मानसून का ख़राब मानसून का एल नीनो का असर होगा, उसी दिन खाद्य बाजार उसके हाथ से फिसल जाएगा और वैसा ही हुआ। जैसे ही भारत में पहली बार ये आंकड़ा जारी किया गया कि खरीफ में अनाज उत्पादन में में चावल के खासतौर से चावल के उत्पादन में में पैडी के उत्पादन में बयालीस लाख टन की कमी होने वाली है, सरकारी कांटों पर पर धान पहुँचना बंद हो गया और सरकारी प्रमुख बाजारों में जहाँ से भारत के भारत में सबसे ज़्यादा सरकार अनाज की खरीद करती है, जिसमें Punjab से से आ, से होती है, Tamil Nadu, Uttarakhand, इन सारी जगह किसानों ने धान बेचना कम कर दिया। याद कीजिए वो दौर अभी से कुछ महीने पहले का, मार्च अप्रैल में लगभग ऐसी स्थिति गेहूँ के साथ भी बनी थी। सरकार गेहूँ खरीदना चाहती थी, बोनस दे रही थी और किसान गेहूँ बेचने को तैयार नहीं थे। तो किसानों ने गेहूँ की परिस्थिति और बाजार में अनाज की कमी को भांप लिया और उस भांपने का, का नतीजा ये हुआ कि सरकार के पास पर्याप्त खरीद नहीं आई। अब यहाँ से चुनौती और ज़्यादा गहरी हो रही है विपुल, क्योंकि अनाज भंडार पहले से ही कम है, गेहूँ गेहूँ का तो वितरण भी रोक दिया सरकार ने, गेहूँ सरकार के पास गेहूँ पर्याप्त भंडार में उपलब्ध नहीं है और अब जिस एक खरीफ की फसल से जहाँ से बड़ी मात्रा में सरकारी खरीद होती है बफर स्टॉक के लिए, वहाँ भी बोहनी खराब हो गई है, नौ परसेंट के आसपास की गिरावट है और धीमे धीमे ये गिरावट बढ़ती जाएगी। मुश्किल होगा सरकार को अपना अनाज भंडार पर्याप्त रूप से भर पाना। इसके दो असर ध्यान रखने वाले हैं। पहला असर इसका ये कि एक तो बाजार में में खाद्य उत्पादों की महंगाई और चावल की की महंगाई सामने तौर पर दिखाई देती रहेगी, बढ़ती रहेगी क्योंकि कमी महसूस हो रही है। और दूसरी ये कि सरकार को अपना बफर स्टॉक अगर उसे पर्याप्त अनाज नहीं मिलता है तो ये जो मुफ्त अनाज की स्कीम इसे कैसे चला कर रखा जाएगा, इसके लिए अनाज की काफ़ी ज़रूरत है। तो खाद्य अर्थव्यवस्था का, का पूरा संतुलन लड़खड़ाता हुआ सा दिख रहा है।
दिख रहा है। लेकिन इस साल मानसून सीजन में बरसात के बिगड़े संतुलन का असर ट्रैक्टरों की बिक्री पर देखने को मिल रहा है। अक्टूबर के दौरान देश में ट्रैक्टर बिक्री पाँच फीसद की गिरावट आई है। उसमें अक्टूबर में कुल एक दशमलव एक सात लाख ट्रैक्टरों की बिक्री हुई है, जबकि पिछले साल अक्टूबर में यह आंकड़ा एक दशमलव दो तीन लाख से ज़्यादा का था। मानसून के बाद अब पोस्ट मानसून सीजन में भी बरसात की कमी देखी जा रही है और स्थिति में सुधार नहीं हुआ तो आगे चलकर इसका असर भी ट्रैक्टर बिक्री पर पड़ सकता है। सर, ये जो ट्रेंड देखने को मिल रहा है, कारों की बिक्री बढ़ रही है, ट्रैक्टर की बिक्री घट रही है, ये क्या दिखा क्या रहा है?
ये बड़ा असमंजसपूर्ण और, और अंतर्विरोधी ट्रेंड है और ये भारतीय अर्थव्यवस्था के भीतर से ये दिख रहा है कि गांव पिछले साल की तुलना में इस साल और ज़्यादा परेशान है और जबकि शहरों की परिस्थिति थोड़ी सी बेहतर दिखाई दे रही है। और इसलिए अगर आप ऑटोमोबाइल सेक्टर में देखें, ट्रैक्टर जिन्होंने कोविड के दौरान भी बहुत अच्छी सेल्स दिखाई थी, जब कारें नहीं बिक रही थी, उनकी बिक्री तेज़ी से घट रही है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था से में बढ़ते हुए दबाव का ये संकेत है। जबकि अगर आप कारों के बाजार में महँगी कारें बिके, छोटी कारें तो बिक नहीं रही, महँगी कारों की बिक्री देखें तो उन्होंने दिवाली से पहले पहले बिक्री का नया रिकॉर्ड बनाया है। और इससे ये दिख रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था की जो मशीन का सबसे बड़ा पहिया है, ग्रामीण पहिया, वो फंसा हुआ है, उसमें ज़्यादा दबाव है, स्ट्रेस है, वहाँ पर, पर वेतन का, महँगाई का और मांग की कमी है, जबकि एक छोटा सा शहरी हिस्सा है जो है वो सामने बढ़ता दिखाई दे रहा है। और यही वो टिपिकल के शेप वाला वाली रिकवरी है जो हमें इस त्यौहार से पहले दिखाई दे रही है। राजनीति की रोशनी में अगर इसे देखा जाए तो ये थोड़ा ज़्यादा चुनौतीपूर्ण है इस समय, क्योंकि सरकारें चुनाव की तरफ जा रही हैं और जिन राज्यों में चुनाव हो रहे हैं वो सारे राज्य ग्रामीण बहुल राज्य हैं, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना, इन राज्यों में ग्रामीण अर्थव्यवस्था की तस्वीर बेहद ख़राब है, कमज़ोर है। और अगर आप भीतर जाकर देखें तो, तो चुनौतियां वहाँ ज़्यादा गहरी दिख रही और उसका असर शायद चुनावों पर पड़ेगा।
तो मान के चलें कि गाँव बिगाड़ेंगे चुनाव, जिसका जिक्र हमने आज उस ऑन the show में भी किया था।
गाँव चुनाव बिगाड़ सकते हैं, क्योंकि गाँव से जो खबरें आई हैं, चाहे वो आप, हम तो डिमांड साइड से अगर देखें, हाई फ्रीक्वेंसी डेटा को देखें करीब से कि, कि ट्रैक्टर की डिमांड को देख लें, कंजम्पशन सामानों की डिमांड को देख लें, हिंदुस्तान लीवर हमें बता रहा है, नेस्ले हमें बता रहा है, डाबर हमें बता रहा है, सारी एफएमसीजी कंपनियां बता रही हैं कि रूरल डिमांड में कहीं कोई सुधार नहीं दिख रहा। अब तो त्यौहारी मौसम बिल्कुल करीब है, जो भी त्यौहार की खरीद होनी है वो शुरू हो चुकी है। तो रूरल डिस्ट्रेस भारत में तेज़ी से बढ़ा है और कोविड के बाद और ज़्यादा तेज़ी से गहराया है। और ये राजनीतिक रूप से खुलकर सामने कैसे आएगा, इसकी राजनीतिक प्रतिक्रिया क्या होगी, ये तो चुनाव के दौरान पता चलेगा। लेकिन अगर राजनीति और अर्थव्यवस्था के भारत में गहरे अंतर संबंधों को समझा जाए तो ग्रामीण मोर्चा राजनीतिक दलों के लिए, जहां जो भी सत्तारूढ़ दल है उनके लिए इन आंकड़ों की रोशनी में कुछ ज़्यादा चुनौतीपूर्ण बनने वाला है, ऐसा दिख रहा है।
और इसी तरह के कुछ एक और आंकड़े भी हैं, उस पर भी बात कर लेते हैं। अक्टूबर के दौरान मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई आठ महीने के निचले स्तर पर खिसक गया है। अक्टूबर के दौरान पीएमआई पचपन दशमलव पाँच दर्ज किया गया, जो कि फरवरी के बाद सबसे निचला स्तर है। इस बीच जीएसटी कलेक्शन के आंकड़े देखें तो अक्टूबर के दौरान एक दशमलव सात दो लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा टैक्स की कलेक्शन हुई है, जो अब तक की दूसरी सबसे बड़ी मासिक कलेक्शन है। सर, जीएसटी लगातार नए रिकॉर्ड बना रहा है, पीएमआई इंडेक्स नीचे जा रहा है। एक और हम देख रहे हैं बहुत विरोधाभासी तस्वीर।
अब ये भी एक बड़ी दिलचस्प तस्वीर है। अगर आप जीएसटी के आज अखबार में जीएसटी के आंकड़ों की सुर्खियां देखें तो आपको लगेगा कि अक्टूबर में तो भारतीय कंपनियों ने इतना ज़बरदस्त उत्पादन किया कि उनको लग रहा था कि त्योहारी मौसम में हर आदमी खरीदने निकल पड़ेगा। पर जब मैन्युफैक्चरिंग के डेटा आया हमारे पास, अभी कोर का भी डेटा आया और पीएमआई इंडेक्स का डेटा आया जो सबसे तेज हाई फ्रिक्वेंसी डेटा, वो बता रहा है कि कंपनियों ने प्रोडक्शन ही नहीं किया है, क्योंकि अक्टूबर के महीने में उत्पादन उतना बढ़ा ही नहीं है जितने जितने उत्पादन की ज़रूरत थी।
अब जीएसटी कहाँ से आया? जीएसटी दो वजह से आया। एक तो जीएसटी में अपने इन्फ्लेशन का, का योगदान है, क्योंकि ज़्यादातर कीमतें उत्पादों की कीमतें बढ़ी हैं तो एड वैलोरम ड्यूटीज़ हैं, और दूसरा सरकार ने जीएसटी के ढांचे में तमाम बदलाव किए हैं, सख्ती की है, विजिलेंस किया है, और उसके कारण जीएसटी का के रेवेन्यू में बढ़ोतरी हुई है। पर इंडस्ट्री साइड से डिमांड की, की रोशनी में जो पीएमआई का आंकड़ा है वो ये बता रहा है कि बाजार में मांग नहीं है। इसे आप ट्रैक्टर की कहानी से भी जोड़ सकते हैं कि ट्रैक्टर ऑटोमोबाइल सेक्टर का एक हिस्सा जीएसटी दे रहा है, दूसरे हिस्से में प्रोडक्शन नहीं दिखाई दे रहा है। यही भारतीय अर्थव्यवस्था की इस साल की सबसे उलझी हुई तस्वीर है, जिसमें आप एक तरफ से देखकर अर्थव्यवस्था के ग्रोथ का अंदाज नहीं लगा सकते। तो जीएसटी का आंकड़ा अच्छा है, पर औद्योगिक उत्पादन का आंकड़ा खराब हो रहा है।